को मिली हैं। Etawah के बढ़पुरा ब्लॉक के कांधमी ग्राम पंचायत में किसानों की एक चौपाल से हमारे रिपोर्टर अमित मिश्रा ने किसानों के साथ बातचीत की है, आप भी सुनिए।
पिछले कई दिनों से दिल्ली में किसान लोग धरना दे रहे हैं, चारों तरफ से दिल्ली को घेरा जा रहा है। आखिर जो किसानों का जो केंद्र सरकार के जो विरोध में जो केंद्र जो कृषि बिल आया उसके विरोध को लेकर कहीं ना कहीं किसान दिल्ली में धरना दे रहे हैं और Etawah के किसान इसको इस धरने को किस तरह से देख रहे हैं। मैं आज Etawah के कांधनी गांव में आया हूं। आप देख सकते हो यहाँ कई सारे किसान हैं, खेत है, खलियान है। बहुत सारे किसान सुबह सुबह अपनी दिनचर्या, सुबह के जो काम होते हैं खेती के, वो करने के बाद एक आपस में चर्चा पर चर्चा करते हैं देश की, प्रदेश की और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सभी। जहां एक तरफ किसानों ने अब हर चीज को जानना परखना शुरू किया है, वहीं Etawah के ये किसान किस तरह से जो दिल्ली में लगातार धरना चल रहा है उसको किस तरह से देखते हैं। हम यहाँ कांधनी गांव के किसानों से आज बात करने आए हैं। यहाँ एक छोटी सी चौपाल लगी हुई है, मैं इनसे जानता हूं कि आखिर जो ये धरना है वो किस तरह से मानते हैं। क्या नाम है आपका?
भगवती प्रसाद।
भगवती जी, ये जो दिल्ली में धरना चल रहा है उसको आप किस तरह से देख रहे हैं?
वो सही धरना सही चल रहा है।
अच्छा, क्या क्या मांगे जो रही हैं जो आप लोगों को नहीं हो रही हैं, जो सरकार से आप लोगों की मांग है?
हाँ। सरकार से मांग ये सरकारी केंद्र खाली पड़े रहते हैं और आटे में कम मूल्य खरीद करके और महंगे बेचते हैं।
अच्छा, आप बताएं, क्या नाम है आपका?
विजय प्रताप।
विजय जी, जो किसान धरने पर है, किस तरह से आप देख रहे हो कि दिल्ली में किसान सारे काम रुके हुए हैं, जहां एक तरफ प्रशासन भी लगा है, तो वो धरना किसानों के हित में है कि क्या है पूरा?
ये धरना किसानों के हित में है और सरकार ने जो सर, खरीद केंद्र खुलवाए हैं वो वहाँ खरीदारी नहीं होती है। किसान छः छः दिन पड़ा रहता है और उनको वो कर्मचारी लोग परेशान, उनको फिर औने पौने दामों में मंडियों में बेचना पड़ता है आड़तियों के द्वारा।
तो क्या मांग है आप लोगों की? आप लोग चूंकि उधर वहाँ पश्चिम के किसान कर रहे हैं, आप लोगों की क्या मांग रही है?
हम लोगों की ये मांग है जो सरकार ने बनाई है बिचौलियों के द्वारा नहीं, डायरेक्ट खरीदारी ले किसानों को सहमति से उनकी खरीदारी होना चाहिए, जो किसान परेशान ना हो।
सरकार तो यही कह रही है कि वो आप लोगों को डायरेक्ट किसान से लिया जाएगा, बीच में बिचौलिए नहीं रहेंगे।
ये बात आपकी सही है, लिया सरकार तो कह रही है, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है।
अच्छा, ऐसा हो नहीं पा रहा है इसके लिए। हाँ। आप बताओ, क्या नाम है आपका?
राम सेवक।
राम सेवक, किस तरह से आप देखते हैं इस धरने को?
धरने साहब गलत है, सही धरना है जी, सही धरना है।
सही धरना है। तो ये कुछ किसान हैं और भी लोग हैं, मैं इनसे जानता हूँ। क्या नाम है आपका?
महेंद्र सिंह।
महेंद्र जी, ये किसान धरने पर है, क्या मानते हैं किस तरह का धरना?
सही धरना है उनका। अब जब, जब किसान केंद्र में ले जाते हैं तो माल बिक नहीं रहा है उनका, और फिर वो औने पौने में वो आड़तियों को बेच देते हैं, फिर वो लाभ उठा रहे हैं।
तो क्या ऐसा हो कि सरकार तो भाई वो साफ कह रही है कि वो बिचौलिए खत्म कर रही है, सरकार डायरेक्ट किसान को फायदा पहुंचाना चाह रही है।
तो सही कह कर तो सही रही है वो, लेकिन हो रहे हो कहाँ पा रहा है।
अच्छा, ना हो ना पाने से किसान आप लोग किस तरह से देखते हैं?
इसी तरह देख रहे हैं कि मतलब हम लोगों को परेशानी ना हो बस।
परेशानी ना हो। आप बताएं, आप क्या नाम है आपका?
महेश चंद जी।
महेश, किस तरह से धरने को देख रहे हैं?
जो उनने जो लगाया है दिल्ली में वो सही लगाया, उनकी मांग पूरी होनी चाहिए।
मांग पूरी होनी चाहिए। आप बताओ, आप बताओ धरना किस धरना सही है।
धरना जो है वो सही है, सही है।
तो सरकार का क्या कदम आप मानते हैं कि सरकार उस पर सही से अमल नहीं कर पाई?
सरकार सो कदम सही उठा रही है, लेकिन ये आड़तिया लोग सही कदम नहीं उठा रहे हैं।
क्या दिक्कत आ रही है आड़तिया से, क्या दिक्कत?
जैसे माल ले जाओ तो उनको नगद पेमेंट नहीं होता है। हाँ, और अगर होता है तो उन्हें दलाली देनी पड़ती है।
नहीं तो इसके लिए तो सरकार बिचौलिए खत्म ही कर रही है, तो फिर फिर विरोध किस बात का है?
हाँ, खत्म ही कर रही है, फिर विरोध नहीं होगा आगे से।
नहीं तो धरना चल रहा है उस पर ये तो मांग यही है कि वो साहब धरना इसी बात को लेकर है।
हाँ, अब वो ही है कि जो सोच रहे हैं वो सही हो जाए तो फिर धरना फिर देखो आगे किसान क्या करते हैं।
अच्छा, आगे किसान क्या करते हैं? आप बताओ बाबूजी, क्या नाम है आपका?
बट होतीलाल।
होतीलाल जी, ये जो धरना है जहां सरकार ये कह रही है कि हम बिचौलिए खत्म कर रहे हैं, आपको रेट दे रहे हैं, हैं?
तो करते है बिचौली खत्म करे तो तो काम चला जो।
अच्छा,
बिचौ हाँ खत्म करे खत्म कर कहाँ रही है?
नहीं बिचौलिए सरकार का तो कहना है कि बिचौलिए खत्म किए जा रहे हैं।
हाँ वो तो कह रही है लेकिन हो कहाँ रहो जो?
हाँ,
हो नहीं रहो है।
क्या ऐसा हो जो किसान के चेहरे पर मुस्कुराहट?
हाँ तो जो खत्म हो जाए जो। जो मतलब खत्म हो जाए सरकार अपने बाम ले ले सबसे बढ़िया। डायरेक्ट तो होगा ये।
हाँ
किसान जो कर वो सरकार कर रही है वो डायरेक्ट हो जाएगा।
हाँ हाँ
ये दलाल लोग नहीं रहेंगे फिर।
हाँ, दलाल नहीं रहेंगे तो ये तो सरकार कर ही रही है, तो अच्छा हो जाए तब तो।
हाँ। हाँ तो हो जाए तो ही तो है अब। हाँ।
आप बताओ, क्या नाम है आपका?
हमारा नाम चंद्र प्रकाश है जी।
चंद्र प्रकाश जी, किस तरह से धरने को देख रहे हैं आप?
हम देख रहे हैं जो कि हरियाणा के किसान धरने बैठे हैं, उनका सही है, वो धरने बैठे हुए हैं, क्योंकि उनका जो मंडी में गल्ला जो जाता है वो बिचौलिए के बजाय सीधा गवर्नमेंट खरीदे और उनको उनका लाभ मिले।
तो सरकार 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 तो यही कर रही है कि बिचौलिए खत्म कर रही है, लेकिन लोग किसान धरने पर हैं।
तो हम तो ये भी चाहते हैं कि हमारा जो माल है हम हिंदुस्तान में कहीं भी बेच सकें, मंडी के बजाय जो भी महंगा जहाँ बिके हम वहाँ बेचने के चाह रहे अपना।
नहीं, ये ये तो सरकार ही कह रही है, इस कृषि बिल में जो आया है वो यही है कि किसान कहीं भी अपनी फसल को बेच सकता है।
हाँ, धरना इस बात का ऐसा हमारी कुछ मांग है तो वो वो सब पूर्ण हो जाए, जो इसीलिए बैठे हैं।
फिर धरना किस चीज का है? आपकी मांग पूर्ण हो जाए। कुछ और आ, कुछ किसानों के मन में सवाल है, मैं इनसे जानता हूं। और क्या चाहते हैं कि बदलाव हो कि जिससे किसान के चेहरे पर मुस्कुराहट आए?
इसका सही मूल्य मिलना चाहिए।
किसानों को मुँह तभी भाई सर सीधे सीधे लोग तुलवाते नहीं हैं।
नहीं, समर्थन समर्थन मूल्य तो सरकार बढ़ा रही है,
वहाँ पर केंद्र केंद्र तो बढ़ा रही है, लेकिन जो केंद्र पड़े हुए हैं सरकारी वो खाली पड़े रहते हैं, वहाँ कोई लेने देने वाला नहीं है। और
तो क्या क्या दिक्कतों से खाली पड़े रहते?
दिक्कत क्या है पता नहीं क्या था, आड़तिया लोग हैं कि सरकार है, क्या कर रही क्या नहीं कर रही। हमारा हमारा नुकसान तो हो रहा है।
अच्छा, किसान का नुकसान हो रहा।
हाँ।
आप कुछ बता रहे थे?
हम ये कह रहे हैं जो सरकारी खरीद केंद्र है वहाँ के कर्मचारियों का बिचौलियों आड़तियों से सीधा संबंध होता है। वो किसान परेशान छः छः दिन रहते, परेशान जब होकर के तो औने पौने या वो मिल मालिकों को भेज देते और उसको सही तरीके से उसकी वाजिब मूल्य नहीं। केवल सरकार ये घोषणाबाजी करती है, समर्थन किसानों को कहाँ समर्थन मूल्य मिल रहा है?
समर्थन मूल्य तो सरकार का कहना है कि बढ़ाया है, किसान कोई नहीं समझ पा रहा।
बढ़ाया तो है,
क्या मतलब किसान के मन में ऐसा क्या रह गया है कि वो जिससे संतुष्ट किसान नहीं है या आ, किसान की बात सरकार नहीं समझ पा रही है?
किस सरकार किसान की बात नहीं समझ पा रही है।
अच्छा,
उसको मूल्य मिल कहाँ पाता है? केवल सरकार तो घोषणा करती है कि ये वाजिब मूल्य मिलेगा तो मिल नहीं पा रहा। जब उसको मूल्य तो वहाँ जब छः छः दिन पड़ा रहता है तो उसको जब उसका मूल्य नहीं मिलता तो उसको मंडी में होने पौने दामों के द्वारा बेचना पड़ता है और और वो पेमेंट आड़ती बिचौलिए भी बीस बीस दिन एक एक महीने में पेमेंट करते हैं।
नहीं तो बिचौलियों को खत्म करने की सरकार की जो मंशा थी, इस बिल में भी लेके आए थे कि बिचौलिए खत्म होंगे और किसान का फायदा सीधे सरकार से किसान को मिलेगा।
आपकी सरकार की बात सही, लेकिन ऐसा हो कहाँ पा रहा है? जब इसका कार्यान्वयन कहाँ हो रहा है? कार्यान्वयन इसका अगर पचास परसेंट भी नहीं हो पा रहा है, मात्र केवल कागजों में मुंह के द्वारा घोषणाओं के द्वारा हो रहा है, इसका धरातल पे कोई भी इसका प्रमाण नहीं है।
हम्म। अच्छा, इसलिए मतलब ये जो धरना फिर इसी तरह आप देखते हैं कि धरना अभी किसानों का ठीक है।
हाँ, इसीलिए किसानों के लिए कि उनको जो आपकी घोषणाएं वो धरातल पे तो कार्य करें, केवल हवा हवाई फायरिंग से क्या होगा?
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, तो ये ये कांदनी गांव के जो किसान हैं जिनका कहना है कि सरकारें वादे करती है, दावे करती है, लेकिन धरातल तक उसकी तस्वीर नहीं दिखती। जहां एक तरफ अभी भी बिचौलिए कहीं ना कहीं किसानों को परेशान किए हैं, जिससे उनका उनकी जो फसल है वो सही दामों पर बिक नहीं पाती या बिचौलियों के चक्कर में वो परेशान रहते हैं, जिसके लिए यहाँ से मिली जुली प्रतिक्रिया कांदनी से मिलती है कि लोगों का कहना है, किसानों का कहना है कि प्रॉपर वे में अगर उनका सही दाम मिलता रहे और उनकी खरीद होती रहे फसलों की तो उनके चेहरों पर मुस्कुराहट आएगी। वहीं जो धरना दिया है वो धरने भी खत्म हो जाएंगे। कैमरामैन सुनील परासर के साथ अमित मिश्रा, इंडिया न्यूज।